नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है। आशा है आप सभी स्वस्थ होंगे। आइए आगे बढ़ते हैं, इस हाथ का एनालिसिस करते हैं। यह एक युवक की हथेली है। यह तेलंगाना स्टेट में रहने वाला है। इनका नाम है श्रीनू। इनका एज है फोर्टी थ्री इयर्स। तो ये भी बहुत कुछ जानना चाहता है अपने ज़िंदगी के बारे में, खासतौर से इनका क्रम के बारे में जानना चाहता है, जहाँ इनका बढ़ोतरी होना मुश्किल लग रहा है। तो ये बोल रहा है हम क्या करें इस मामले में कि मेरा ज़िंदगी का सफ़र जो है बिल्कुल बढ़िया है, थोड़ा आराम हो जाए। इस तरह से इनका सवाल है ढेर सारा बहुत ही। तो इनका सवाल का जवाब हम देते हैं, ढूंढते हैं। तो आइए दोस्तों आगे बढ़ते हैं, इनका हाथ का प्रिडिक्शन करते हैं। इनके हाथ की मुख्य रेखा के ऊपर पहले नज़र डालते हैं, उसके बाद नव ग्रहों के ऊपर विश्लेषण करेंगे, बारीक बारीक से विश्लेषण देंगे एक एक ग्रह के ऊपर। तो दोस्तों ये इनका लाइफ लाइन है जो आपका बृहस्पति और मंगल के बीच से शुरू हो होकर निकल कर केतु पर्वत तक पहुंच गया है। हालांकि ये स्पष्ट रूप से नहीं आया हुआ है, आप देख पा रहे हैं ये इसमें भी थोड़ा टेढ़ा मेढ़ा होकर के इस तरफ आया है। कम से कम तकरीबन इनका एज जो है सेवेंटी इयर्स आप पकड़ सकते हैं, क्योंकि थोड़ा इसमें बीमारी का गश्त भी दिखाई दे रहा है, ये देख पा रहे हैं आप। इस हिसाब से तो इनका लाइफ टॉक बहुत ही अच्छा है, ऐसे घबराने वाले बात नहीं है। तो लाइफ लाइन बहुत ही सही है। तो अभी आइए मस्तिष्क रेखा के ऊपर जाते हैं, जिसे ब्रेन लाइन भी कहते हैं। ये है मस्तिष्क रेखा जो यहाँ आकर चंद्र पर्वत की ओर ही जा रहा है, यानी पहुँच गया है। तो ये भी इनका मस्तिष्क रेखा जो है ये बिल्कुल बढ़िया है। तो अभी आइए चंद्र पर्वत, सॉरी दोस्तों, इनका हार्ट लाइन यानी हृदय रेखा के ऊपर विचार करते हैं, ये आकर के शनि पर्वत के नीचे पहुंचा हुआ है। तो मुख्य रेखा इनके हथेली में जो भी है बिल्कुल बढ़िया है, स्वस्थ है, अच्छा ही है। बहुत हद तक अच्छा नहीं है इनका लाइफ लाइन जो है, क्योंकि ये लाइफ लाइन जो है कम से कम ये 55 को ही दर्शाता है। तो यहाँ जा कर के दो भागों में स्प्लिट तो हो जा रहा है, लेकिन यहाँ आड़ी टेढ़ी रेखाएं जो है बिल्कुल अच्छा नहीं रख ले। लेकिन एक रेखा आकर के एक फिश की जैसे आकृति बना रहा है, तो इस हिसाब से इनका लाइफ लाइन बहुत ही बेहतरीन है। साथ में स्प्लिट होता जा रहा है ये चंद्र पर्वत की ओर, यह भी बहुत कुछ कहलाता है। इनका जन्म स्थान से दूसरा जगह में जा कर के इनका काम जो है लगेगी, उसमें इनको व्यस्त होना पड़ेगा। अपना ज़िले में यानी अपना पैदाइशी जगह में इनका कोई शुभ फल मिलने वाला नहीं है। अगर वो इंतज़ार भी करेंगे तो इंतज़ार इनका बेकार रहेंगे, क्योंकि बहुत सारा आदमियों का हथेली हमने पढ़ा है, अगर इस तरह से अगर रेखाएं अगर है ये स्प्लिट होता जा रहा है। तो तकरीबन 99% लोगों के हथेली में हमने देखा है जो अपने जन्म स्थान के दूर पर जाकर ये सेटल होता है। तो अभी आइए दोस्तों, उंगली के ऊपर पहले विचार करते हैं, उसके बाद ग्रहों के ऊपर विचार करेंगे। पहले तर्जनी उंगली के ऊपर जाते हैं, या इनका तर्जनी उंगली का पहली पर उंगली का, ये दूसरा पर और ये तीसरा पर। बहुत हद तक तो तीसरा और दूसरा तो सही है, लेकिन पहली पर जो है ये शनि की ओर झुका हुआ है, ये देख पा रहे हैं। ये बहुत हद तक तो सही है, लेकिन ये शनि की ओर झुका हुआ है। जो बृहस्पति के गुण होंगे उस गुणों में शनि की उंगली पर झुक झुक जाना ये अच्छी बात नहीं है। वो भी बृहस्पति की उंगली यानी तर्जनी उंगली, जो बृहस्पति के गुण होंगे वो गुणों में थोड़ा कमियां लाएंगी ज़रूर। और देखिए पर्वत भी दबा हुआ है, बहुत हद तक इसे अच्छा नहीं माना जाता है। धर्म कांड पूर्ण में बहुत रुचि इनके पास होंगे नहीं। एक हिसाब से देखा जाए तो बहुत हद तक इनका ज्ञान रहते हुए भी वो इस्टाब्लिश कर नहीं पाएंगे, क्योंकि अगर दबे हुए पर्वत अगर रहेंगे किसी के हथेली में, ये बहुत हद तक इसे अशुभ ही माना जाता है। आप हर वीडियो में आप देख लेंगे, बहुत सारा आचार्य पंडित जी यही बोलते जाएंगे कि अगर दबे हुए पर्वत होंगे तो उस हिसाब से उनका जो है रिजल्ट मिलना बहुत ही कठिनाई होती है, अच्छी तरह रिजल्ट दे नहीं पाता। लेकिन एक अच्छी रेखा है, ये देख पा रहे हैं आप, ये भी रिंग ऑफ सुलेमानी माना जाता है, लेकिन समय की ही बात है। समय आने के बाद अगर ये पर्वत उठे उठ जाएंगे तो इनके लिए, इनकी ज़िंदगी के लिए बहुत बेहतर रहेंगे। अभी आइए मध्यमा उंगली की पर देख लेते हैं, पहली पर, ये दूसरा पर और ये तीसरा पर। ये बहुत हद तक अच्छा है, क्योंकि उंगली जो है आकाश की ओर देख रहा है, ये बिल्कुल अच्छा है। अगर ये शनि की उंगली अगर सूर्य की ओर झुक जाते तो ये बिल्कुल अच्छा नहीं माना था। हर पॉजिटिव काम नेगेटिव में बदल जाते। अगर इस तरह अगर इसका उंगली अगर झुक जाते तो रिजल्ट देने में अक्षम सक्षम नहीं, अक्षम रहते। अभी आइए पर्वत की ओर चलते हैं। पर्वत बहुत ना ज़्यादा उठा हुआ है ना ज़्यादा दबा हुआ है, बहुत हद तक तो अच्छा है, लेकिन एक चिंता के विषय यह है, इनका शनि जो है बकरी है, ये देख पा रहे हैं आप। इनका शनि जो है बकरी है, जिस हिसाब से इनको रिजल्ट मिलना है उस हिसाब से इनका रिजल्ट मिल नहीं रहा। फाइनेंशियल इनका परिस्थिति हमेशा से अच्छा ही रहेंगे, लेकिन उस हिसाब से अच्छा नहीं रहेंगे जिस हिसाब से ये भाई साहब जो काम कर रहे हैं। मान के चलिए अगर ये सौ आदमियों को बच्चे को अगर पढ़ा रही है उसमें से कम से कम सत्तर का ही फीस इनको मिलना तय है, बाकी तीस जो है ऐसे ही नहीं मिलने वाला। क्योंकि इनका हथेली देख के हमको ऐसा लग रहा है कि ये ज्ञान का इनका पास भंडार है, क्योंकि हम इसके बारे में अभी बताएंगे आपको। कहीं पर भी अगर सौ रुपये का इन्वेस्टमेंट कर रहा है, लौट फिर कर इनका साठ रुपये ही इनको मिल रहा है, मतलब कम से कम चालीस रुपया जो ये घाटा जा रहा है। तो इस हिसाब से इनका उंगली का रिजल्ट बनते हैं। अभी आइए अनामिका की उंगली देख लेते हैं, पहली पर, दूसरा पर, ये तीसरा पर। बहुत हद तक तो सही है, लेकिन थोड़ा सा शनि की ओर ही झुका हुआ है, इसे बहुत अच्छा नहीं माना जाता। मान सम्मान इसमें इनको थोड़ा तकलीफ देंगे। सूर्य के जो भी गुण होंगे उस गुणों में थोड़ा कमियां लाएंगे। और थोड़ा इनका पर्वत भी देख लीजिए, ना ज़्यादा उठा हुआ है ना ज़्यादा दबा हुआ है, बहुत हद तक अच्छा है। बंदा फिजिकली थोड़ा एक्सरसाइज वगैरह करते होंगे, इसलिए ये दो ग्रह जो है ये थोड़ा दाग धब्बे जैसे लग रहा है, लेकिन ये पैसा दायक काम कर रहा है, तो इस वजह से इनका हथेली का पर्वत जो है मुरझा जा रहा है। तो बहुत हद तक तो अच्छा नहीं है, लेकिन शुभ चिन्ह भी है जो देख पा रहे हैं आप। ये रेखा ही बहुत कुछ कहलाता है ये, और साथ में हृदय रेखा के साथ एक तो त्रिभुज भी बना हुआ है, इसे भी बहुत हद तक अच्छा ही माना जाता है। फिर भी इनके हथेली में जो है सेवेंटी परसेंट ही इनका रिजल्ट देने में सक्षम है, इस तरह से अगर पर्वत अगर रेखाएं बने हैं तो। तो अभी आइए कनिष्ठा उंगली की ओर चलते हैं। ये पहली पर, ये दूसरा पर, ये तीसरा पर, ये बहुत हद तक अच्छा है। उंगली जो है सूर्य की ओर झुका हुआ है तो ये भी अच्छा माना जाता है। ये अगर मिलेंगे तो इसे भी सूर्य और बुध की युति बनते हैं। जो कमी सूर्य में देखा जाएगा उस कमियों को थोड़ा ये हेल्प जरूर करेंगे उस कमी को पूरा करने में, रिमूव करवाने में, क्योंकि सूर्य और बुध का दोस्ती बहुत गहरा है। हमने कुंडली में भी देखा हुआ है, एक एक दोनों ग्रह एक घर में अगर दोनों ग्रह पड़े हैंगे तो बहुत हद तक इसे रिजल्ट अच्छा मिलते हैं। मैंने पहले भी बहुत बार कहा हुआ है वीडियो में कि अगर बुध की उंगली जो है सूर्य की ओर झुके होंगी तो ये एक युति बनाते हैं, बहुत हद तक इसे अच्छा माना जाता है। इस हथेली में यही एक बुध है जो बिल्कुल बढ़िया है, स्वस्थ है। साथ में दोस्तों ये उंगली की अनामिका उंगली की पर तक तो पहुंचता नहीं है, लेकिन फिर भी इनका विचार जो है अच्छा है। किसी के साथ ये झगड़ा कभी करता नहीं है, पहली बात तो ये है। जो भी आदमी जो भी कुछ कह ले, ये इनका पलट के जवाब कभी भी नहीं देते हैं।
बंदा जो है बिल्कुल ही बढ़िया है, अच्छा है, क्योंकि स्वतंत्र है, क्योंकि मैंने पहले भी बोला ये मस्तिष्क रेखा और हृदय रेखा से जुड़ करके आया हुआ है। कभी भी परि अपना फैमिली के साथ कभी भी इनका झगड़ा नहीं है। बहुत हद तक इसे शुभ माना जाता है, बिल्कुल ही बढ़िया माना जाता है। और साथ में ये विवाह रेखा भी अच्छे तरह से दो रेखाएं बने हुए हैं, बहुत हद तक अच्छा है। शुभता में और बढ़ोतरी करवाता है। प्यार मोहब्बत में रहने जानते हैं, कैसे रिश्ता निभाना है, ये इसके ऊपर भी भली भांति जानकारी है इनके ऊपर। दुनिया में कोई भी आदमी हो, कैसे भी आदमी हो, किसी का ना किसी का कोई ना कोई प्रॉब्लम तो ज़रूरी होते हैं, चाहे वो प्रधानमंत्री हो या प्रेसिडेंट हो, राष्ट्रपति हो, हर किसी के पास कोई ना कोई तो प्रॉब्लम तो ज़रूरी है। इस वक्त मैं भी बोल रहा हूँ, मेरा पास भी प्रॉब्लम है, मैं ऐसा नहीं बोलूँगा कि मेरे पास प्रॉब्लम नहीं है, बहुत है प्रॉब्लम। तो ईश्वर अल्लाह से मैं दुआ करता हूँ, हर किसी को, कोई भी हो, कोई भी प्रॉब्लम चल रहा है तो वो प्रॉब्लम को ईश्वर अल्लाह ख़त्म करे, क्योंकि अच्छा नहीं लगता है कोई प्रॉब्लम में ज़्यादा टाइम तक अगर रहेंगे, वो बिल्कुल ही हमको अच्छा नहीं लगता। इसीलिए सोचा कि जितना ज्ञान है आप लोगों के ऊपर, आप लोगों के ऊपर शेयर कर दे। इसीलिए मैं कभी भी कहीं पर भी किसी के साथ फीस नहीं लेते हैं, क्योंकि हमको पता है जो आदमी परेशानी में भुगत रही है उसको थोड़ा अगर हम हेल्प कर दें, कोई दिशा दे दे, तो उनके लिए बहुत बेहतरीन होंगे। पूरा दुनिया में मैं बोल रहा हूँ, पूरा दुनिया में कोई भी आदमी हो, कैसे भी हो, अगर कोई भी परिस्थिति में अगर फंसे हैं तो उसको बाहर निकलने में हम ज़रूर मदद करेंगे। ऐसा नहीं है कि मैं ये वीडियो डालूंगा यूट्यूब से हमको बहुत सारा पैसा मिलेगा, उसके बाद आपको मैं सही को गलत, गलत को सही ठहरा के बात घुमा फिरा के बोल के वीडियो बनाते मेरा इनकम को बढ़ाने के लिए, ऐसा कोई मेरा मकसद नहीं है। मेरा मकसद ये है कि गड्ढे में पड़े हुए आदमी को बाहर कैसे निकाला जाए। तो दोस्तों हो गया, बहुत बातें कर ली। अभी आइए पहले मंगल की ओर चलते हैं, बिल्कुल बढ़िया। दूसरा मंगल जो है ये भी बहुत हद तक अच्छा ही है। कम से कम इनके हथेली में जो है सिक्सटी परसेंट से ऊपर ही इनका रिजल्ट देने में बाध्य है मंगल देवता। अभी आइए चंद्र पर्वत। चंद्र पर्वत ना ज़्यादा दबा हुआ है ना ज़्यादा उठा हुआ है, बहुत हद तक अच्छा है, ना कहीं आड़ी टेढ़ी रेखा ही काट रहा है, बहुत हद तक इनका चंद्र पर्वत जो है बिल्कुल क्लियर है। साथ में दोस्तों इनका विवाह के क्षेत्र में अगर झाँक के देखेंगे तो ये बिल्कुल बढ़िया है। पारिवारिक दिशा जो है ये आपको यहीं से पता चलेंगे, ये जुड़ करके आया हुआ है तो आप देख पा रहे हैं यहाँ से यहाँ तक।
ये देख पा रहे हैं आप, यहाँ से यहाँ तक जुड़ा हुआ है। तो पारिवारिक दिशा में बहुत बिल्कुल बढ़िया है। सुनने में भी ये कैपेसिटी रखते हैं, बोलने में भी ये कैपेसिटी रखते हैं, समझने में भी ये कैपेसिटी रखते हैं। बीवी को कैसे ध्यान रखना है वो मालूम है, बच्चे को कैसे ध्यान रखना है वो भी इनको भली भांति याद है। हर चीज़ को नाप तोल कर किसी भी परिस्थिति में हो, खराब परिस्थिति तो अभी भी चल रहा है, लेकिन फिर भी अपना परिवार को कैसे आगे ले जाए हमेशा से इनका ध्यान है। तो आइए शुक्र पर्वत की ओर चलते हैं। दोस्तों ये शुक्र पर्वत है, कोई दाग धब्बा नहीं है, कोई भी आड़ी टेढ़ी रेखा नहीं है, लेकिन आपको अगर देखने के लिए मिलेंगे वो भी ऊर्ध्व रेखा ही मिलेंगे। ये देखिए ऊर्ध्व रेखा, ये बिल्कुल बढ़िया है। लेकिन एक बात मैं कहना चाहता हूँ, इनका जो पर्वत है बहुत हद तक अच्छा नहीं है, थोड़ा सा दबा हुआ ही लग रहा है, क्योंकि शुक्र के क्षेत्र में अगर दबे होंगे तो सुख सुविधा में थोड़ा कमियां लाते हैं, एक लग्जरियस लाइफ जीने के लिए थोड़ा तकलीफ देते हैं। बंदा सोचते सोचते रह जाते हैं कि गाड़ी लूँ, थोड़ा ज़मीन ले लूँ, तो उसमें थोड़ा कमियां पाया जाता है। पैसा जमा होते होते ज़मीन के लिए कभी अचानक से एक सा हादसा हो जाता है, वो पैसा निकल जाते हैं। गाड़ी खरीदने में सोचता रहता है कि कब पैसा होएगा, कब पैसा, और जमा भी कर लेते हैं। तो जब भी ये खरीदने के लिए जाते होंगे तो उसी टाइम इसका आफत विपत ऐसे चलते हैं कि उसमें ये खड़ी उतर नहीं पाते हैं। तो अगर शुक्र पर्वत इस तरह से हालात होंगे तो इसका रिजल्ट तात्पर्य यही है। साथ में दोस्तों घबराने वाली बात नहीं है, समय की ही बात है। ये ऊर्ध्व रेखा लेकिन इनके हथेली में मौजूद है। जिस जिस ग्रह को ये देख रहा है उस उस ग्रह का रिजल्ट ज़रूर मिलेंगे इनको। हर इंसान के पास ऐसा खूबियाँ होता है कि समय की ही बात है, क्या पता अगले दो साल में ये गाड़ी ले ले, अगले तीन साल में ये बंगला ले ले, इस तरह से हर परिस्थिति जो है इनके साथ बन सकते हैं। क्योंकि इनका सूर्य और बुध जो है और चंद्रमा और मंगल का परिस्थिति देखते हुए अंदाज़ा लगा सकते हैं कि ये बंदा बहुत आगे तक जा सकते हैं। अभी आइए राहु की क्षेत्र देखते हैं। बहुत ही बेहतरीन है, अच्छा है, बढ़िया है। बहुत ज़्यादा आड़ी टेढ़ी रेखा तो नहीं है, लेकिन एक रेखा है जो मस्तिष्क रेखा को भी काट रहा है, साथ में जीवन रेखा को भी काट रहा है, साथ में हृदय रेखा को भी काट रहा है, साथ में bhagya rekha को भी काटते हुए जा रहा है। तो इसको हम ड्रॉ कर लेते हैं। दोस्तों ये है हृदय रेखा, ये है जिंदगी यानी लाइफ लाइन, ये है मस्तिष्क रेखा और ये है फेट लाइन। ये रेखा आप देख पा रहे हैं, तीनों चारों को ही काटा जा रहा है। तो एक हिसाब से तो इनका हथेली में काटा तो जा रहा है, लेकिन बहुत हद तक रिजल्ट देने में भी सही भी है, क्योंकि एक थोड़ा हल्का सा एक क्रॉस का सीन भी बनाया हुआ है, आप देख पा रहे हैं ये क्रॉस का भी सीन माना जाता है, लेकिन ये मस्तिष्क रेखा के ऊपर जो है त्रिभुज तो बने नहीं है, लेकिन हृदय रेखा में एक त्रिभुज बहुत बढ़िया बैकवर्ड त्रिभुज बना हुआ है। तो बहुत हद तक इस इनको रिजल्ट देने में ये सक्षम रहेंगे कम से कम पचास परसेंट। अगर इस तरफ से अगर मस्तिष्क रेखा भी अगर बन जाते तो ये भी बहुत हद तक अच्छा है। इनके हथेली में बहुत हद तक तो सही सही रेखा भी है, क्योंकि ये देखिए यहाँ में भी एक त्रिभुज बना हुआ है, ये भी बिल्कुल बढ़िया है। ये अगर टीचिंग लाइन में है, टीचरिंग लाइन में है तो ये बहुत हद तक अच्छा है। इनका पढ़ाने का जो तरीका है बिल्कुल बढ़िया है और बच्चे जो है बहुत आसानी से समझ भी लेते हैं। इस तरह से अगर बहुत बढ़िया ये रिप्रेजेंटेटिव भी बन सकते हैं। हालांकि सारों ग्रह जो है रिजल्ट तो देने में सक्षम नहीं है, लेकिन कोई कोई रेखाएं इस तरह मजबूत बने हुए हैं कि इनको एक समय आने के बाद वो ग्रहों का परिस्थिति रिजल्ट लेने में ये सक्षम जरूर रहेंगे। तो अभी आइए केतु पर्वत की ओर चलते हैं। दोस्तों ये है केतु पर्वत, बहुत हद तक अच्छा है, बहुत बिल्कुल ही बढ़िया है। लेकिन दोस्तों ये पहले भी हमने बताया, ये है ज़िंदगी की रेखा जो यहाँ मुड़ा हुआ है और एक रेखा जो है इस तरफ से जाया हुआ है। ये देखिए बिजनेस ki rekha यानी बुद्ध रेखा, ये भी बहुत हद तक अच्छा है। साथ में दोस्तों ये एक फिश की आकृति भी बनाया हुआ है, ये भी बिल्कुल बढ़िया ही है। अंतिम पर जो है बिल्कुल ये इस तरह से जालीनुमा अगर देखने के लिए मिलेंगे तो ये सेहत को भी दर्शाता है, बहुत हद तक अशुभ माना जाता है। अगर ये बंदा अभी से अपना शरीर शरीर को अगर रोज़ाना एक्सरसाइज वगैरह अगर करेंगे तो इनका शरीर जो है बिल्कुल मजबूत रहेंगे। इनका बुढ़ापा के दिन में इनका कामयाबी दिलाएंगे। कम से कम ये बीमार से ग्रस्त नहीं होंगे। बीमार से अगर ग्रस्त रहेंगे तो इनके लिए अच्छा नहीं रहेंगे। तो कृपया एक्सरसाइज वगैरह जो है आप ज़रूर किया कीजिए रोज़ाना, आपके Health के लिए अच्छा रहेंगे, बाद में आपके बुढ़ापे के लिए भी अच्छा रहेंगे। तो अभी आइए इनका फेट लाइन के ऊपर विचार करते हैं। दोस्तों ये इंडिपेंडेंट है, इनका फेट लाइन देखिए इस तरह से आया हुआ है, तो यहाँ पहुँच गया है हृदय रेखा तक। ये बिल्कुल बढ़िया ही है। ये अगर किसी दूसरा दूसरा अगर कोई जॉब कर रहा है तो वो जॉब ये ना छोड़े, बिल्कुल ही करते रहें। लेकिन दोस्तों एक जॉब इनके लिए और भी है जो ये खुद कर सकते हैं, इसके विषय में भी हम अभी बोलने वाला है। ये देखिए दोस्तों ये बिजनेस के लाइन को दर्शाता है। ये अगर बिजनेस करते हैं तो बिजनेस में इनको कामयाबी ज़रूर मिलेंगे। साथ में ये तो इनका तो कर्म तो है ही, ये ये तो एक अच्छा टीचर तो बन सकते हैं, लेकिन साथ में अगर कोई बिजनेस भी कर लेते हैं तो इनके लिए कामयाबी कदम चूमेंगे। जो इनके मन में है पैसों के मामले में वो पैसा के मामले जो है जल्दी ख़त्म हो जाएंगे। साथ में इनका मंगल भी, भी बहुत हद तक सही ही है, ये देख पा रहे हैं मंगल की रेखा भी है। और मैंने पहले भी बोला इनका पहला मंगल और दूसरा मंगल बहुत हद तक अच्छा है। तो ये थोड़ा अगर रिस्क ले लेते हैं तो इनके ज़िंदगी के लिए अच्छा है, फाइनेंशियल कंडीशन के लिए इनके लिए बेहतरीन रहेंगे। तो श्रीनू जी, तो आप तो जो काम कर रहे हैं उसके छोड़िए मत, और साथ में एक तो बिजनेस आप ज़रूर कीजिए, क्योंकि आपका बिजनेस लाइन जो है बहुत बढ़िया बन रहा है। तो आपको कामयाबी एक दो महीने तो थोड़ा इंतज़ार करना पड़ेंगे, लेकिन तीसरा चौथा महीने के बाद आपको रिजल्ट मिलने में तय है। साथ में ये शनि की बकरी होने का चांसेस है, लेकिन दो रेखाएं बने हुए हैं। मैंने अभी भी बोला कि आपका प्रोफेशन तो, तो है ही, साथ में आपका एक अगर बिजनेस भी कर लेते हैं तो वो दोनों मिलाकर के दो जरिया हो गया आपका इनकम के लिए। साथ में ये दोनों ही आपका जरिया है, दो रेखाएं जो बन रहे हैं ये दो एक यानी कि दो इनकम का जरिया बन रहा है आपके हथेली में। साथ में आप देख पा रहे हैं ये रेक्टेंगल का रेक्टेंगुलर हाथ हथेली इनका बन रहा है, आप देख पा रहे हैं। ये देखिए बिल्कुल बढ़िया ही है, अच्छा है, जो इसे वाटर हैंड बोलते हैं, स्क्वायरिश है, ये बिल्कुल बढ़िया है, शुभ। साथ में घर गृहस्थी के लिए संदर्भ पर्पज से जो भी इनका रिजल्ट बनने वाला है वो रिजल्ट के बारे में हमने बोल दिया है। साथ में टेंशन वाली रेखा तो बिल्कुल बड़ी ज़्यादा तो है नहीं, थोड़ा हल्का फुल्का रेखा ही है, लेकिन वो भी बहुत हद तक मेजरली नहीं है। तो एक ज़िंदगी जीने के लिए बहुत हद तक सही है। थोड़ा मेहनत कर रहा है तो मेहनत तो थोड़ा करना पड़ेंगे। अगर शनि बकरी रहेंगे तो शनि बकरी के लिए मैं रेमेडी आपको दे दूंगा, ऐसा नहीं है, अगर वो कर लेते हैं तो आपके लिए सही रहेंगे। तो सीनू जी, आपके हथेली का एनालिसिस तो हो ही गया है बहुत हद तक। थोड़ा धर्म को आप मान के चलिए, थोड़ा मंदिर अगर जा रहे हैं तो मंदिर में भी जाया कीजिए, पाँच दस मिनट थोड़ा ध्यान पूर्वक ध्यान लगाइए भगवान ईश्वर से, क्योंकि ईश्वर अल्लाह को अगर नहीं मानेंगे तो आपकी ज़िंदगी जो है बेकार ही है। ईश्वर अल्लाह का अगर कृपा दृष्टि रहेंगी तो आपके लिए कोई मुसीबतों का सामना करना नहीं पड़ेंगे। जो भी अभी मुसीबत चल रहा है, आपका प्रॉब्लम चल रहा है, वो प्रॉब्लम भी जल्द से जल्द रिमूव हो जाएंगे। तो दोस्तों, इस वीडियो को अगर पसंद आए कम से कम मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। साथ में एक दो एक बात कहना भूल गया, ये देखिए मनीबंद में भी तीन रेखाएं बिल्कुल बढ़िया बना हुए हैं, ये भी बहुत हद तक शुभ ही माना जाता है। मेरे वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए, प्यारा सा एक कमेंट ज़रूर लिखें, क्योंकि वन के होने वाला है मेरे वीडियो को। कम से कम सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। अगर आपका दोस्त वगैरह है उनको भी शेयर ज़रूर कीजिए, उनको भी थोड़ा सब्सक्राइब ज़रूर करने के लिए बोलिए। तो आज के लिए इतना ही, मैं विदा लेता हूँ। नमस्कार, जय हिंद।